अस्सलाम अलेकुम रहमत ल्लाही वबरकातू नाजरीन आप तमामी हजरात बहुत दिन से वीडियो देखते जा रहे हैं और तो आज हम जो सवाल करने वाले हैं वो कुछ जीके से सवाल रहेगा और कुछ सवाल रहेगा हमारा इसलाम से रिलेटेड हैं तो आईए सबसे पहले हम खड़ा करते हैं गुरूप नंबर वन गुरूप नंबर वन सब के सब खड़े हो जाए हम किसी से भी कुछ भी सवाल कर सकते हैं या सची नमाज का सवाल हो या हदीश से पाक हो या फिर जीके का सवाल हो या इसलामी से रिलेटेड दिन्यात की किताबों में से कुछ भी स दिन्याती सवाल में से हैंना कुफर किसे कहते हैं जिन बातों का पेश करना हुजूर स्लिल्लाहु आले वसल्लम से खत्योई और यकीनी तोर पर थाबित है उन बातों में से किसे एक बात भी इंकार करना कुफर है इमान किसे कहते हैं जिन बातों का पेश करना हुज़ू से खती और यकिनी तोर पर फाबित है इन बातों की तस्दिक का नाम इमान है मसाइल के इमाम कितने हैं और कौन कौन है मसाइल के इमाम चार हैं पहले इमाम आजम अबु अबु हनिफा इमाम इशाफाई इमाम अबु इमाम इबु इबने इमाम अभु मुझा आकाईद के इमाम कितने हैं और कौन कों हैं बनी इस्राइल किसे कहते हैं बनी इस्राइल भजतर याकुब हलिए अलाद के कहते ह। दुन्या के तमाम पानियों में सबसे अफ़जल पानी कौन सा है क्या जिन्नों में कोई नभी हुआ नहीं नभूत तो सिर्फ बसरी के साथ है कोई जिन्न भी नहीं हुआ खिलाफत राशिदा कितने सालों तक रही पहले तीस साल फिर बाद में हजड़त अमर बिन अब्दुलाजीज रजिल्ला अना खिलाफत राशिदा धाय साल तक रही वो कौन से सहाबी हैं जिनको कियामत के दिन सब अलमा का इमाम बनाया जाएगा वो कौन से सहाबी हैं जिनको कियामत के दिन सब अलमा का इमाम बनाया जाएगा हजड़त मुछास बुन जिनको के दिन सब अलमा का इमाम बनाया ये इसके बाद हम सवाल करेंगे जीके का सवाल कुछ रहेगा थोड़ा बहुत वही किस जबान में नाजिल होती थी बन में नाजिल होती थी अम्भियाए कराम कवाउम की सवान में इसका similarly वो कौन से सहाभी हैं जिनको वो कौन से सहाभी हैं जिनका नाम कुरान में सराहतना मज़कूर है हझ। नρχ हंनि के लाओ कोई सहाभी यच पिया आभी हिस सहाभाना 我们 स्राहतना है सुराहत साथ मज़कूर नुद नभी और रसूल किसे कहते हैं नबी वह बशर है जिस नबी वह बशर है जिस नबी और रसूल किसे कहते है नबी वह बशर है जिसकी तरफ वही रब्बानी आती है खा वह तब्लीग पर मामूर हो या ना रसूल उस शखस को कहते है जिसकी तरफ वही रब्बानी आती है और वह तब्लीग पर भी मामूर हो इमाम चार है हज़रत इमाम आजम अबु हनीफा इमाम श फ़ई इमाम श फ़ई तब आए इसके बाद हम सवाल करते हैं जीका का तो आप तमामी हज़रात जीका का सवाल का जवाब देशार हैं भारतिये समीधान सभा के अधियच कौन थे भारत के पर्थम राष्टिये राष्ट पती और परधान मंत्री कौन है भारत के पहले शिच्धा मंत्री का नाम क्या है मौलाना अबूलकला माजजाद भारत में कुल कितने परकार के सेना है तीन परकार के सेना जल सेना थल सेना वायु सेना जार्खन राज का सबसे उचा पहाड किस जिले में अस्थित है पारसनात पहाड और ये गिरिडी जिला में अस्थित है जार्खन राज का अस्थापना कब हुआ जार्खन राज का स्थापना कब हुआ पंदरह नोवंबर 2000 को हुआ था जार्खन के वरतमान राजपाल और मुख मंतरी का नाम बताएं वरतमान राजपाल स्री संतोष गंगवार और वरतमान मुख मंतरी स्री हैमन सोरें गिर्डी जिल्ला का स्थापना कब हुआ चार दिसंबर 1972 को हुआ गिर्डी जिल्ला में कुल कितने अन्डुमंडल है और हम लोग किस अन्डुमंडल में रहते हैं चार अन्डुमंडल है और हम लोग खोरी में हुआ अन्डुमंडल में आते हैं गिरिडी जिला में कुल कितने परखंड हैं और हम लोग किस परखंड में रहते हैं गिरिडी जिला में कुल तेरा परखंड है और हम लोग जम्गों परखंड में आते हैं आखरी सवाल भारत में कुल कितने राज हैं और छेतरफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज जी कौन सा है भारत में कुल अठेस राज हैं और छेतरफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज राजिस्थान है तो हज़रात आप तमामी हज़रात ने देख लिया कि छोटे छोटे नन्य नन्य बच्चों ने किस तरह से मेहनत करके जीके का भी सवाल का जवाब दिया और इसलामिक से रिलेटेड भी सवालों का जवाब दिया है आप तमामी हज़रात से गुजारिश है कि आप वीडियो जो देख रहे हैं ज्यादा ज्यादा लाइक करें शेयर करें और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपना कॉमेंट बॉक्स खाली है उसमें जाकर के आप अपने हिसाफ से बात रख सकते हैं असलाम आलेकुम रहमतुल्ह